कल वने चर्चा में बात लिए थी कि वस्तू व्योस्ता में ग्यानी और अज्यानी ऐसे दो भेद नहीं है अब लाग ग्रीन कार्ड वाली व्योस्ता ज्यानी की हो, यलो कार्ड वाली व्योस्ता अज्यानी की हो, ऐसा नहीं है, ज्यानी और अज्यानी के लिए वस्तु व्योस्ता और उसके नियम जुदे जुदे नहीं, बार बार इस बात को बड़ी गहराई से कहा जाता है और सब जिगे इस पावन आउसर पर इस बात को कहना चाहिए दोहराना चाहिए जेन हो, शुतांबड जेन हो, 13 पंती हो, 20 पंती हो Common factor कहो, जेन धर्म वैज्यानिक धर्म है जेन धर्म बीतरागी धर्म है जेन धर्म युनिवर्सल नियमों पर चलने वाला धर्म यहाँ फेस को देखकर नियम बदल जाएं ऐसा बराबर यह जितने भी पूजा पार्ट कई बार होते हैं उपवास क्रियाकान होते हैं वो सारे लोग जो जो कर रहे हैं उनके अभी प्राय को देखोगे तो फेर फार का भयन कर अभी प्राय पड़ा हुआ है इसलिए उनकी सारी विदियां ब्यारत क्या बोला हूँ थोड़ी समझ लेना सब ऐसे लंबी फायरिंग करने के मोड़ में नहीं हो किसी के उपर कि जितने भी लोग अभी ये मतलब मेरे नीचे ही एक बेन ने सोल आगवास किये कोई लंबी लंबी विदान कोई उनका वो हेतू नहीं होता कि हम आत्मा और आत्मा की निकटता को बैसूस करें वजन बढ़ गया है अब 365 दिन खाका करते हैं 55 दिन तो क्या करें कम करने का कोई उपाय और दिन तो कंट्रॉल होता नहीं इस दिन के नाम पर क्या हो जाता है और दच पिरूप से कहते भी इस बाग को चाहिए अच्छा मदी कम ओजया अच्छा मदी कम हो जाता अरे भाई उपाज जैसी परम बश्तोर जो तुमारी तुमारी आत्मा के सांत निकटता के नाम से जुडी है और तुम्हों असे और चर्वी वाल अस्रद्दान कर दो नहीं अई बहुत सुम्जी क्या कहना जा रहा है कोई आपको यह कह दे कोई यह कह दे कि घी में चर्वी है घी में क्या है? चर्वी है आप तरंद वो घी छोड़ दोगे घी गोरस की उच्चतम दशा है और उपवास साधना की उच्चतम दशा है क्या समझे? घी किसकी उच्चतम दशा है? गोरस की उच्चतम दशा है और उपवास मतलब आत्मा के निकटवास करना यह साधना की उच्चतम दशा है अरे सारी साधना किसके लिए होती है? बताओ आत्मा की निकटता के लिए अब चर्वी वाला घी वो उस गौरस की उच्चतम दशा में किसी ने चर्वी मिला दी वो अहिंसा की दरस्टी से तो बुरा है लेकिन भेड़ सेल भी करने जाओ तो कितना खराब लगे एक तो सरीर का विकार और एक उरस की उच्चतम दशा कैसे मिला दिया अहिंसा की दरस्टी तो बुरा है लेकिन एथिक्स की दरस्टी से भी देखो कि मतलब कितना स्रेष्ट वो तत्व है और कितना निक्रिष्ट ये तत्व है आप समझ ना क्या कह रहा हूं चर्वी बाला घी नहीं खाते हैं क्योंकि घी गौरस की उच्चतम दशा है उप्वास आत्मा की साधना की उच्चतम दशा है उसमें चर्वी कहां से मिला दिकी चर्वी कम हो जाएगी होए तो होए ना होए तो ना दियान में आने निक्चे और यह सब सहज कर्तित्तों का निशेद करके हो रहा है यह क्या हो रहा है बस आत्मा का स्वरूप जोजीव समझते नहीं मराबर बस तु भी अश्चता को अरे उन्हें यह समझाओ प्रभो बड़ी दवंगता के साथ में कि जेन धर्म वैज्ञानिक धर्म है कर्म करने कम करने की वी विधी बताई है वीतरागी होने की विधी बताई है और जो काम जिस विधी से होता है वो काम उस विधी से होता है फेस अलग-अलग नहीं है तो ज्ञानी के लिए ग्रीन कार्ड वाली व्योस्ता हो अज्यानी के लिए यलो कार्ड वाली व्योस्ता हो अन्ने के लिए कोई दूसरा कार्ड हो ऐसा नहीं है ऐसा नहीं है तो अज्यानी जैसे ज्यानी परका करता नहीं है सिद्धान बराबर जैसे ज्यानी परका करता नहीं है बैसे बैसे बोलो अज्यानी भी परका करता नहीं अज्यानी को अज्यानता के कारण पर मैं फेरफार करने का अधिकार मिल गया हो ऐसा अज्यानी भालक को सब कुछ करने का अधिकार होता है बालक पेपर फाड़ दे बालक वस्तूओं को फहला दे ऐसे अज्यानी को अधिकार दे दो आप पेपर फाड़ने दोगे दो जार का नोट नहीं फाड़ने दोगे तो सब बालक पन भूल जाता है राक्षस है तू राक्षस समझ में आया अज्ञानता के कवच के तले आप अपने पापों से अपने प्रमाट से अपनी भूलों से नहीं बच सकते क्योंकि जानना आपका अधिकार है क्या बोला जानना आपका अधिकार ये कितनी गजब बात है कि कोई वस्तू हम लाते हैं तो यूजर मेनुवल कप पड़ते हैं जब उसे क्या कहते हैं निकालना होता है या खराब हो गई होती है तब कि सुरुवात में कैसे यूज किया जाता है यही बात है अपने मोबाई लेकर आए तो कब करोगे जब उसको बेशना होगा तब पड़ोगे यूजर मेनुवल कि जिस दिन लाए साम तक तो पूरा स्वाध्या हो जाता है स्वाध्या है और प्रयोग और ना हो तो कंसल्टिंग और इन में भी ना पड़े तो तो दुकान वाले की माते उपर हम ना स्वारे लई ने गया था बराबर काम करतो ना थी कितनी ततपर था कितनी उग्रता और उन कुद्रत के और जीवन के सनातनियम कब पड़ते हो मोबाइल लाने के पहले मोबाइल चलाने की जानकारी ले लेते हो मोबाइल तूटता है तब नहीं और जीवन और कुद्रत के सनातनियम कब पड़ते सुनते हो जब जीवन तूटकर विखरने लगता है तब जब समाधी पड़ना होता है तब समझ लाते हो कैसे होगा जब आप सिमटने के लिए होना चाहिए तब आप फैलना शुरू करते हो पॉइंट आ रहा की नहीं आ रहा समझे क्या कहना चाहरा हूँ अधिकतर की समस्या है जीवन की संध्य वस्ता में सीमित होकर आत्म केंद्रित हो जाना चाहिए तब हम ओक्षमार्ग में अंकुरत होते हैं अब पैदा भी होना है सरवाइब भी करना है बढ़ना भी है फलना फूलना भी है और सिमटना भी भावी मैं ख्याल मारे कि कितना बड़ा विचितर विरोधा बास है समझे नहीं संध्य भाई सब काम समाधी की अवस्ता में एक काम करते हो जीव को लोग तब जान रहे अजीव को तब जान रहे समय सब अभी जानोगे फिर कितनी सारी का द्रसा बताए बीज होता ना बीज बीज को जब सबसे पीक पीरेट क्या होता है बीज अंकड़ित होकर वो सर्भाएप कर जाए क्यूंकि अगर वो कम्जोर होता है तो कई खर्पतवार खाजाती उसको कई पश्व पक्षी खाजाते हैं सबसे में प्रस्श्ना रहोता है हजारों जीजों में इसे अंकड़ित होने के बाद में 10-50 बीच क्या होते हैं फलसा लूप बदल पाते हैं बागी खराब हो जाते हैं तो मोक्ष मार का अंकुरण भी आपको अभी करना है सर्वाइब भी अभी करना है बढ़ना भी अभी है फलना फूलना भी अभी है और सिमटना भी अभी है एसा गड़बड जोला क्यों हुआ भई एक जीवन का क्रम बनाते ग्यान करते समझने के लिए समय देते विक्सित होने की उसे ताकत देते बराबर फलते फूलते मतलब स्वयम के लिए और अन्ने के लिए उपकारी बनते फिर सिमटते कि मैं अभी जो बोल दिया ना रूपक में इसमें मेरा एक पूरा एक घंटे का पूरा सेट है अगर मैं अभी बोल नहीं रहा हुआ पिर से समझ दो जो मैं इस शब्द बोल रहा हूं उसको ध्यान से पकड़ लेना तो वो मेरा एक घंटा बच जाएगा वो बचेगा मैं वो जाना नहीं चाहेता अभी आप सजित्त नहीं समझे ऑते ना क्या बोला कि वीज ढाल दिये सबसे पहले क्या होना चाहिए अंकोरन हो अंकोरन किसकी निशानी है वीज को ग्रहन किया है इसकी निशानी जिनवारणी आपकी रिदय की जमीन को ज्छुएगी मस्सिस्क में रहेगी इसके लिए ये भी जरूरी है मस्सिस्क में रहेगी तो इर्दय तक काbread करोẫn इसलिए जो सुनोगे सुनकर याद करोगे और उसमें अपनापन करोगे तो आपको रदय को छुएगी वोही जिन्वानी के भी जंकुरित होंगे आप ये नहीं समझना लोग बड़े बोग जड़ बुद्धी होकर कह देते चार गंटे सुना छे गंटे सुना सब ऐसा कर रहें पत्थर पर बीज डल ला हूँ एक बीज को ग्रण नहीं करते जैसे आए बैसे कि बैसे को रहे को रहे को रहे एक तरीका नहीं है बराबर तो सबसे पहले अंकुरित कौन सा बीज होता है जिसने जमीन को चुआ हो अत्वा जमीन ने जिस बीज को आत्म साथ किया कि दूसरे नंबर सबसे खतरनाक और सबसे डैडी के कहते हैं वलनरे वल टाइम कौन सा अंकुरित हो गया अब उसका सर्वाइब करना बहुत कौमल समय होता है बहुत कमजोर बीज है बहुत ही कमजोर है कोई भी उसका विगाड सकता है एक चोटा बालक भी आएगा ना वो भी खेल-खेल में ऐसे गांच पत्ति खीश देगा वो गया बीज गया इस मैं फ़िए होता है दस दिन के बीज होते हैं थे गपना में के धिन खतम हो जाते है कि है यह दस दिन के ला वान में देट सबको नहीं ले सकते अपन अधिकर के जो भी जोते में दिरगर नहीं होते हैं हंकुरित भी होते हैं को कि दस दिन तो चित्ती की भूमि इदनी कौमल है प्ASON हैं लेकिन इतने कॉमल हैं इतने वनरेबल हैं क्या कि कोई भी बाहर निकलोगे आप सबसी मंडी में जाओगे बट्टा में जाओगे सब देखोगे अजय और क्या क्या है यह सब अजय होने इस तरफ जाओ तो मनी मद्रा जो जो देखेगा वो आपके बीज को निष्ट कर देगा आगी बात समझ में कॉमल थे जिवी अंकुरित वीजों को तब तक समालना है जब तक उनके अंदर ताकत ना जाए शक्ति विख्षे तोने देना अंकुरित वीज अंकुरित होगे अच्छी बात है लेकिन शक्ति हीन है सद निमित्तों के बल से उसको सक्तिवंत बनाना बराबर विख्षित होने का उसर देना और वो ताकत आएगी उसके अंदर जब ताकत आएगी तो बीज ब्रक्ष बन जाएगा फिर आपको जरुवत नहीं है उसको ताकत देने की फिर तो लोग गाय भी उससे बांद कर चले जाएगा तो इला नहीं पाएगा गाय भैंस यह कमजोर नहीं होती कभी में गया था ना एक जिक है तो बता रहा थे एक बार वो कहीं जा रहे थे उनके भाईया तो उनका भैंस से एक्सिडेंट होगे रात के समय आगे का पूरा वो मडगाड वो पूरा हो गया और भैंस एक गिरी फिर उठी मतलब बहंस बुद्धी के मामने में खराब है मागी बड़ी तो बहंस ही है और अप भैंस लेकिन वही जब ब्रक्ष जो छोटा एक छोटा बच्चा उसे नश्च कर देता था फल दूप हो गया जाड़ बन गया अब उससे आप पसु पक्षी भी बांदो तो एला नहीं पात और उसकी चाओं में कितने अब फल दूप जो मैंने चोटे नंबर पर बोल लागी आप स्वेम के लिए पीज की यात्रा वुरक्ष बनी और फ्रक्ष बनकर फिर से सिमट के पहले धर्ती के गरत में गई थी और पूयनता प्राब थैंख अब समाधि में जो चीश सुनी है समाधि की सिमटने की बात सुनी है उस समय एंदर बीज ढलते हैं तो काम बहुत करना पड़ेगा ऐसा नहीं कि नहीं हो सकता हो सकता है लेकिन समय ज़्याधा ची किलियर हुआ ना पालडी के लोग इतने प्यारे हैं कि पेट में कुछ रहते ही नहीं निकल जाता है यह बात क्या लिए ना कि ज्यान की कीमत बता रहा है तो यह ज्यानी और अज्यानी के लिए अलग-अलग वस्तु व्योस्ता नहीं है ज्यानी और अज्यानी जो वस्तु व्योस्ता को जान लेता है वो ज्यानी और जो वस्तु भी वस्ता है कि विरुद्ध जाता है वो अग्यानी मांकि काम तो सबका एक साही है और इसलिए यहाँ पर यह शब्द बोला अगला जो कलस है 62 नंबर का 62 नंबर का अगली गाता के पहले है कि मतलब ज्यान मई आत्मा है इसका निर्ने करवार है एक साहन बोलेंगे सब बड़ा प्रसित कलस है सब को याद ही होना चाहिए प्रतिक्रमन आदी में भी हम इस कलस को पढ़ते हैं ठीक है न क्या कहते है आत्मा ज्यानम एक साहन पढ़ो सब कोई मुझे पूछे कि ये सुबा के सब लिखते हैं अलग अलग जिगे तो क्या करना चाहिए कौन सा सुबा के लिखना चाहिए तो मैं जहां आप दुकान पर बैठते ना लाभानी ज्यादा होती है वहां उसी जिगे पर ये लिख दो सुम्ति भाइल सब वहां पर मोबाइल पर लिख दो क्योंकि जो जो हमारी रागदेश की फैक्टरी है जहां-जहां से चल लही है दुकान का गल्ला है ना कॉम्प्यूटर मोबाइल माताओं बेनों के भी अपने-अपने प्रसादन के जो जो ड्रेसिंग टेबल होती है वो कपड़ों की वाड्रोप होती है वो बराबर मेडिकल रिपोर्ट हर के उपर ये लिख दो क्या क्योंकि ग्यानी का ग्यान नहीं बोला अत्मा अब जो जो आत्मा है उसके उपर ये नियम अलाओड होगा बोलो आत्मा कौन नहीं है सब हैं तो सब की जोब प्रोफाइल एक लाइन में दे दी तुमारी हमारी किसी की भी सरवग्य भगवान की जो जो प्रोफाइल है वोई की वोई जो प्रोफाइल तुमारी ऐसा धर्म कहीं मिलेगा ऐसी समान था कहीं बताई एई बहीरात्मा अंतरात्मा परमात्मा में ब्येद नहीं किया बहीरात्मा और अंतरात्मा की बात क्या कहें बहीरात्मा और परमात्मा में भी ब्येद नहीं किया पॉइंट समुझा है क्या किया रहा है यह जैन धर्म है जगत तो अभी बहिरात्मा और अंतरात्मा को एक एक सुरूप मानने को तैयार नहीं ग्यानी तो जुदे ही होते हैं हम तो सब कर सकते हैं अरे प्रभूप जैसे ज्यानी जैसे तू और ऐसे ही भगवान जो जो आत्मा है हमने पहले आत्मा के पाले लेसन में बात पड़ी है कि आत्मा तीन नहीं होती है आत्मा की अवस्ता तीन होती है और हर अवस्ता में काम तो यह गई आत्मा ज्यानम स्वयम ज्यानम ज्यानात अन्यात करो तिके जीव मैं आत्मा हूं ज्यानम हूं स्वयम ज्यानम हूं पड़ पड़कर ज्यानी नहीं हुआ सुन सुनकर ज्यानी नहीं हुआ किसी और चीद से मैं ज्यानी नहीं हुआ प्रभो स्वयम ज्यानम हूं ज्यान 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 हो मई है जैसे अम्रोथ स्वयम आरोग्य वर्दक है वैसे मैं भी स्वयम ज्यान मई हूँ जैसे अगनी का प्रदेश प्रदेश उश्णता से भरा है शीतलता के साथ गटबंदन नहीं मदुरता से भर्यूई सक्कर है कटउता के साथ कोई संबंद नहीं रोग जिसको छूबी नहीं सकता ऐसा अम्रुत है वैसे प्रभू तेरी आत्मा भी ऐसी ही है ऐसी ही है प्रतीती कर इसके लबद तो कुछ करते ही नहीं बताओ आज सक्कांती मैं दूसरा प्रस्न करता हो आप जब कह Fields मैंने ये किया वो किया तब बताओ तब thou क्या कर रहे थे मैं जब आया था गाउं से कुछ नहीं था मेरे पास पैसा नहीं था दुकान नहीं थी आज आचा तो पैसा बनाया दुकान बनाई परिवार बसाया इतने जगे प्रसिद्धी को पाई किया क्या बताव किया क्या जब भी तु जब आया था तब कुछ नहीं था यह जान रहा है फिर अब कुछ करना चाहिए विकल्प हुए उसको जान लिया फिर पुनिका हो दे हुआ कुछ कुछ होने लगा तो वो जानने लगा फिर वो बढ़ते हुए कोई मूर्त रूप ले लिया मकान बन गया दुकान बन गई परिवार बन गया तब क्या किया तब भी जाना अब पहले अंकार हो रहा था सब मेरे नुसार चलता है तब जान रहा था अब अंकार पर बार बार चोट पड़ती है कि मेरे नुसार कुछ नहीं हो रहा मेरे नुसार कुछ नहीं तब भी जानी रह किया गया ज्यानात अन्यात करोवतिके हमने क्या किया बताओ बच्पन में थे शरीर बढ़ रहा था जान रहे थे तब भी बहुत कोशिस कीती कि च्छेपिट के हो जाएं अब नहीं हो पाएं जान लिया अब ये सरीर क्षीन हो रहा है कोशिस करते हैं, बाल को सबबे होने से बचा लें, जड़ने से बचा लें, सरीर को कैते हैं, जीर्डोने से बचा लें, क्या कर पा रहा है? बताओ. जानी रहा हो तब भी? पूरी उर्जा लगा देते हो? और मुझे पता है ग्यान क्या बल हम में इतना कम होता है, एक गंटे में कुछ नहीं कर सकता है इसके उपदेश को बाहरे एक डॉक्टर खड़ा हो जाए ना तुम खाने में इतना चेंज करतो तुम्हारा ही हो जाएगा वो उपदेश प्रामाने की लगने लगे गए बूल जाओ और डॉक्टर की बात तो छोड़ो कोई शड़क आजमी कोई मैसेच चोड़े भूपदेश भगवान की बानी से ज़्यादा काम लग लगता है हमें ग्यान का मजा नहीं आता है मजा करते तो महीं आता है और जिस को जिसमें मजा आता है वोही करता है मैं तो यह नियम जानता हूं यह उपर उपर की जब बाते हैं यह सब उपरी है बीतरी तो जिसको जिसमें आनन्द आ रहा है वो वही कर रहा है जिसकी दस्टी में जो कीमती है वो कीमती है जिसकी दस्टी में सरीर कीमती है वो सरीर के लिए दोड़ रहा है और जिसकी दरश्टी में धन कीम्ती है गो के लिए के लिए दोड रहा और जिससे आत्मा कीम्त लग रहा है और आत्मा की तुरफ जारा है गेहरी रूची जहां पड़ी होती है जी वह करत है यह इसमें कोई कोई नहीं है दो राय नहीं है बागी तो सब किसी के कारण कोई कुछ करने लगे किसी के सामने कुछ बोलने लगे यह सब तो conscious mind के खेल है उपरी उपरी है पंडित जी मिल गए तो अच्छी बात करने लगे मित्र मिल गए तो स्कूल की बात करने लगे बराबर ओफिस में गए तो यह सब consciously हो रहा है लेकि अंदर का जो गेरा सरद्दान है वो तो पड़ा हुआ है वहां से सुधार है अंदर का जो अनंत अभी प्राय पड़ा है भोगों में सुख मानने का पर में अपना पन मानने का धन बेव कमाने का मान प्रतिष्टा पाने का ओहो प्रभो सत्या नासी अभी प्राय है यह लाइन वहां पहुंचाओ कि मैं परका कुछ कर सकता नहीं और यह जो सब जगत का ताइफा चल रहा है उसको बोलते हैं मोह वयम व्यवहारी नाम यह क्या है यह सब व्यवहारी जीवों का मोह नाच रहा है घरे खर तो उनने भी यही किया क्या जाना जाना तो सब ने लेकिन ग्यानियों के पास मोह नहीं था ना इसलिए मात्र जानते रहे बराबर क्याल में आया की नहीं आया और अग्यानियों के पास मोह था इसलिए हर ग्यान की खुराक में मोह डालते रहे गजब है ग्यानी विश को भी अम्रुत बना देते हैं ग्यान के बल से और अग्यानी अम्रुत को भी विश बना देते हैं मों के बल से यह समय सार परमागम गुर्देप किर्देम जब भी बात आ दे ओ ओ ओ अशरीरी थवानों माल गचें किवो माल अशरीर थवानों शास्त्र गचें अहिना यह समड़े अने शरीर सहित रहे ही अवी आ शरीर मा ताकात नती कर्मा ताकात नती आवी वात सांबडी ने तो जे म सूरी नी सामे बर्फ पिगडी जाए बयंकर वावा जोडू चालतो होए तो जे तमारू उचे न दीप बुझी जाए सुके भाई पानी पड़े तो सरीनमेल निकडी जाये एम समय सार्णी दोद्मार संबडी ने मोय तो क्यार नो हो समय सार्म शामि ने मोय रहे आवी मोय निताकाद नाति व्रफ आवी मॉय nine ताकाद नाति अ कि इतना एक लाइन में मोक्ष का बीज दे दिया आत्मा ज्ञानम स्वयम ज्ञानम ज्ञानात अन्यात कर और मैं तो ज्ञानी हूं शेर बजार बढ़ गया मैं ज्ञान रहा हूं कि मौतिजी आरा फुट बिच गाटन खने वोज का अरपन करेंगे अपन ज्ञान रोग कर लेंगे हमार क्या है कि आत्मा ज्यानम समय मैं आफ लाइन जानते हैं ओफ लाइन जानते हैं हाड़्ग्पी मैं जानते हैं सॉट गाफ आन्यत करो ती कि इस गयान के लावा मैं कुछ करता ही नहीं हूँ आखो जगात पूरप थी पश्यम तरफ जोड़े एवा बिरिजनी चर्चा करे छे आ समय सार बाहर थी अंतर तरफ जोड़ाए एवो बिरिज छे संसार थी मोक्ष तरफ जोड़ाए एवो बिरिज छे हम जागी किन जागा समय सार के वो बिरिज छे बाहर थी अंतर लई जाए एवो ड़िज नधी लई जाए और द्यान राग जोड़ा बिरिज आने आ बिरिज मां एककज खूबी छे ₹ कई कि त्याहें वीकल अलाओड न थी नहीं वीकल अलाओड न थी बीकल अलाओड न थी वीकल आटले पार्को कोई पार्को तमने लेजसे जाते चालीने जाओ अटली समान था उस दृत पर ही वीकल अलाउड नहीं है कोई कोई फोर वीलर नहीं मिलेगी कोई ओला नहीं मिलेगी कोई उवेर नहीं कोई रिक्षा नहीं कोई मेट्रो नहीं पैदल जाओ पैदल जाओ पैदल किसका चिन्ने पुरुशार्थ का चिन्न अग्या नंबननी गाड़ी कई गाड़ी के वाए ने अग्या नंबननी गाड़ी अटली खूबी छे आब रिज मां जे समयसार बनावी जो ब्रिज बनावी दीदू छे आपना तीर्थंकर शब्द जेन धर्म कि वो महान कितना महान बगवान को हम क्या कहते तीर्थंकर तीर्थ मतलब क्या कहलाता है ब्रिज जो एक चीज को दूसरी चीज से जोड़े वो तीर्थ इसलिए तो जब यह नदी किनारे तीर्थ क्यों बने ज्यादा तर संगम जाओ होते हैं दो जुड़ते हैं इसलिए ब्रिज तो संस्कुर्ट में तीर्थ मतलब मार्ग कहलाता है ब्रिज कहलाता है तो अपने भगवान आपको मोक्ष में लेके नहीं जाते यहां से अंतर पढ़ता है सब जिग है इसलाम यह कह रहा है कि मुसलमान बन जाओ तो तुम बज जाओगे किस्चन यह कह रहा है कि इसा मसी आने वाले हैं तोड़े टाइम के बाद में तुम बज जाओगे तुम बोले गीता में भी यह आया कि तुम मेरे पास आजाओ मैं और मार्ग भी मैंने बनाया नहीं बना बनाया मैं तुसे बता रहा सर्वही अरे हंतने बिदिनास की नी जिस बिधी सब को बताई वह बिधी हो न मन उनको सब बिधी सभी प्रकार के अरंत बगवान है आत्मा ज्यानम स्वयम ज्यानम ज्याना तन्यत करो तिकें ये मोक्ष का मार्ग भगा देगा ज्याना तन्यत करो कोई काम ही नी पर भावस्य करता त्मा मोयम व्यवारी नाम तु पर को करने जाएगा ये मानेता तेरा मो है सबको बताई वे बगवान तो कह रहे है कब से कह रहे है कोई ऐसा जान दो ऐसा जान दो पर भावस से मोह हैं मगर क्या करें हमारे इतनी अनादी की कुटेव के कारण बिनन बिनन भाश्तू बिनन दिखाई नहीं देती निर्दोस मोक्ष माल निर्धोस नहीं दिखाई देता हमेशा अनादी का कच्रा इस मोक्ष मार के अम्रुत में मिल जाथ और शुरुवात गाने आतो बात ठीक छे पंड पंड कहीने कचलना करूं सरु भूल होता है कि नहीं होता आम तो बदू मंदिर में बात सारी चेना बैया व्याक्यां दाविदी थाये ना बैया बदू थोड़ी धरमती चाले बदू धरमती चाले धरम मैं जीवन हो जो ही है आने धरम सुन धरम मैं जीवन नहीं जा रहे बात करूं तैरे सवभविक है कोई 24 गंटे स्वाहा पूजन नहीं कर सकता कोई 24 गंटे 24 गंटे पूस्तक लेकर नहीं बैठ सकता कोई 24 गंटे तीर सी आत्रा नहीं कर सकता दान नहीं दे सकता लेकिन 24 गंटे धरम कर सकता है कौँसा यह लाइन जो बताए कौँसा आत्मा ज्यानम बोलो आगे ज्यानात फिर से बोलो आत्मा फिर से बोलो एक बार कौन सा धरम करना है 24 गंटे पुर्शार्त ये तो हुआ अब साथदानी कौन सी रखनी है जब ज्यान सुभाव बिगड़ता दिखे तो फिर से याद करना है ये क्यों बिगड़ा राग के कारण तो ये मैं नहीं हूँ राग से द्वेस से मोय से हटका ज्यानमई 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 मैं हूँ इसका पुर्शार्त करना है 24 गंटे की साथदानी 24 गंटे का धरम लोग तो 24 गंटे का पोसा करते पोसा और पोसा के नाम पर 24 गंटे का पोसा करें बराबर्ड फिर मैने माmm के उपदान करें बराबर और 25 साल पड़ लख लाएं लेकिन पांस मिड्य यह काम ना करें 24 गंटे ये से किरिया कांड़ों में लग उल जशे रहें मात अर्च यानमई मे तक करिया कांड़ों माला कंड़ते रहें गुर्देव ने क्या माल दिया क्यों उनके वो कहते है न चार चौपड़ी बाले के आगे बड़े न्याय तीर्थ सिद्धान्त शास्त्री सबने अत्मस्तफ हो जाते थे चार चौपड़ी जिनने पढ़ी उनकी आगे बड़े बड़े बंसी धर जी न्याय अचारिया यह ऐसे ऐसे लोग जो अपने आगे खेर खाते जितने भी विद्वत परंपरा दिखाई देती है इन सब को ज्ञान गुरुदेव से कम मिला द्रस्त्री मिली क्या मिली बागी इस सब लोग पहले से न्याय तीर्थ थे कोई किपूल चंजी शास्त्री बराबर केराश चंजी शास्त्री बंसी धर जी शास्त्री यह कोई यह से नहीं थे कि जीव क्या है शुरू से बाल पोथी पढ़ के आए हो इन्होंने अपना जीवन पूरा लगा दिया था इसमें और जीवन की परिपक्व अवस्ता में ने गुरुदेव का सन्योग मिला युगल जी उत्तम चंजी ज्ञान चंजी डॉक्टर साफ यह कोई पाट साला से गुरु आइसे लोग थे सारे पूरे भारत वर्ष के जब गुरुदेव का ओदय हुआ तो पूरे भारत वर्ष में जैसे तैसे जहां जहां पे भी गतिविदिया चलती थी जिस रूप में भी धर्म के नाम पर चलती थी ये सब वहां पर उसके मूल सुत्रगार थे गुरुदेव के पास गये नतमस्तक हो गये क्यों क्यों कि शास्त्र पड़े थे शास्त्र का मर्म नहीं समझाए पटन पाटन नद्या नद्यापन में ऐसे उलज गये कि ओहो ये ज्यान सुभावी में गयाएक सुभाव की द्रस्टी राग देश मो को गलाना है परमात्मा बनने का मार यहां चिपा है यह बात नहीं ख्यालना और तेजी ने टको रोयम के वाए एक बात सुनी एक बार सुने जोड़े कि ओहो ये आत्म ज्ञान के आगे तो सारा शब्द ज्ञान सारा क्शवप्समिक ज्ञान तो सुने ये क्रांती की गुर्देर हमज में आया तो लिए प्रबो विचार ना चोविस घंटे का धरम तो यही है कि तुम देखो जान करके भी ज्ञान को बंद नहीं कर सकते है ज्ञान करके भी आप चाहो ना लोग आजकल बहुत परशारा मगज अटलू चाले से ना अटलू चाल आफ आज तो सारू फूती वक्ते शांती नती ओदी होगती हो के चले सांती सो सांती से शोपिको इसका और अफ का बटन ही नहीं है एक विकल्ब गुज़ जा है वो गुमता रहा हुम गुम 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 अब मच्चर के लिए तो तुमने गुड़ नाइट लगा दिया एक विकल्ब के लिए क्या करोगी है गुमता रहता है रात रात की नीद खराब कर देता है दंदे में क्या होगा इस में क्या होगा उस में क्या होगा चरी में क्या होगा एक बीमारी आती है तो अपने आपको बेंटिलेटर पर देखने लगता है एक बीमारी में सारा तत्वग्यान स्वाहा एक विप्रित परिस्थिती में सब तत्वग्यान स्वाहा विचार करके देखो अरे प्रभू गेरा निर्ने करो भाई मैं तो जानने वार देखो हर चीज के अपने अपने रस्ते होते हैं धन के आने का रस्ता है धन के जाने का रस्ता है सरीर के बनने का रस्ता है बिगडने का रस्ता है जीवन होने के रस्ते हैं तो जीवन जाने की भी रस्ते हैं अमर पाटा लेकर तो कोई आए ही नहीं ना तुम हो ना कोई संयोग है ना कोई व्यक्ति है किसके बरोसे तुम रहोगे है कि सहले सब्सक्राइब तो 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 बाले एक भाई कहने लगे कि तम्हें अवानोर गानुएं अवानुग 2,4 डेवस मा आवानुग तमने खाएंगे तम्हें तम्हें नहीं अवानुग फंहें नहीं आवानुग केहार तो सेलेस भाई यहां आगया अना थोड़ा देवस पजी मंबई जता रहे है अब भूला कौन अबरोस है कौन रहे है है सेलेहर प्अननद की भाई तुम किसके बोल से तुम रहो तो नोटम्राइए पहले हैं फौह प्रॉब्लम ऑपने घर में है वही प्रॉब्लम वही चलेगा गई है तो उनके गर की जबाई को उन चैतन ही सर्व सिद्धियों को देने वाला है अरे चैतन ही मैं हूँ देने वाला कि जिसे किसी की जरूरत ना हो ऐसा चैतन परिपूर्ण तत्त वो मैं हूँ और इसके अलावा किसी भी रूप अपने आपको मानना मोह वयंग्यवहारी ना हूँ अगर कोई धर्म का 24 गंटे 24 वाई 7 रूप हो सकता है तो ये रूप हो सकता है कौन सा रूप कोई विदी विदान परग रूप 24 वाई 7 नहीं हो सकता कोई वेशबूशा परग रूप 24 वाई 7 नहीं हो सकता कोई भी रूप 24 by 7 नहीं हो सकता अगर आप चायते हो कि हर क्रिया में धर्म अभिव्यक्त हो तो धर्म का मात्र यही रूप कौन सा रूप मैं ग्यानमई हूँ ग्यानमई ही रहूंगा यह धर्म ग्यानमई हूँ यह धर्म और ग्यान मही रहूं ये पुरुशाण ये मर क्या बोला मैं ग्यान मही हूं ये दर मैं बस तुगा प्रकट नहीं करना ऐसा ही रहना ये पुरुशाण आ अब जिक नहीं समझे भाई आने तो रोग को के दूंगा ग्नमाइ हूं ग्नमाइ रहूंगा तेरी हैसियत नहीं मेरे ग्न सुभाव को छूप सके आने तो पाप के होदय को देख लूँगा कोई भी तेरी अंदर में ताकत नहीं है कि तुम मेरे सुभाव के अंदर प्रविष्च कर जाए तुझे भी देखनोंगा सारा जगत पतिकूल हो जाए ज्ञानि केता जगत को देखनोंगा सारा जगत आके माते पाचडाले उसको भी देखनोंगा शुरूप है भाई साब हो है ज्यान महीरा है यह दर्म है यह बस्तू का सुरूप है बाई साब यह लिखा और यह बगवान की बात नहीं है यह ज्यानी की बात नहीं है यह ज्यानी की भी बात नहीं है यह आत्मा की बात किसकी बात है आत्मा की बात है जो जो आत्मा है निगोद से लेकर सिद्धता सब के लिए एक कई बात है कौन सी बोलो आत्मा ज्यानम स्वयं ज्यानम ज्यानात अन्यात करो तिकिम परभावस्य करतात्मा मोहोयं यवामारियो ऐसा परम पुरुशार्ट प्रगट हो तो सनातन धर्म भी अमारे अंदर में आए बिना रहेगा नहीं